हे गाइस, कैसे हैं आप? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आप मेरे सामने देख सकते हैं कि हम कार वॉशर मशीन के स्टेटर को इसके बॉडी से निकाल चुके हैं। ये कार वॉशर का मोटर में लगने वाला स्टेटर है फ्रेंड्स। तो इसको हम वाइंडिंग करेंगे, आप लोगों को सारा प्रोसेस दिखाएंगे, इसका वाइंडिंग data बताएंगे और किस प्रकार से हमें इसका वाइंडिंग करना है और क्या चीज़ की सावधानी रखना पड़ता है, ये सारी जानकारी हम अपने इस वीडियो पर देंगे। तो बने रहिए दोस्तों हमारे चैनल के साथ, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जो बंदे सब्सक्राइब किए हैं उनके लिए धन्यवाद। तो देख
दोस्तों, इस मोटर की बेसिक जानकारी मैं पिछले वीडियो पर दे चुका हूं। अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो मैं इस वीडियो के लिंक को दे दूंगा, वहां जाकर आप देख सकते हैं कि इसमें कितने नंबर का वायर से वाइंडिंग होता है।
तो ये देख सकते हैं फ्रेंड, हम 6 नंबर के कॉइल को कुछ इस प्रकार से इंस्टॉल कर चुके हैं। अब हम इस पर 8 नंबर, 10 नंबर और 12 नंबर का कॉइल को इंस्टॉल करेंगे। तो आप जब भी इस प्रकार से कॉइल को इंस्टॉलेशन जब करें तो इसका शेप का ज़रूर ध्यान रखिए फ्रेंड्स। जब हमारा शेप अच्छा होगा तो कॉइल डालने में आसानी होगा, किसी प्रकार से परेशानी नहीं होगा। तो ये देख सकते हैं मैं इस प्रकार से इसको शेप दिया हूँ। तो इसी प्रकार से आप लोगों को भी कर लेना है। जब भी आप कॉइल का इंस्टॉलेशन करते हैं तो ये जो हमारे बीच में 4 स्लॉट देख रहे होंगे उनके नीचे से हमारा कॉइल जाना चाहिए कुछ इस प्रकार से। तो मैं जल्दी जल्दी से अब सारे कॉइल को डालकर आप लोगों को दिखाता हूँ। और एक चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है फ्रेंड्स, हम जब भी कॉइल को इंस्टॉल करना है तो हमको ये आउटर और इनर का ख़ास ध्यान देना है। तो ये देख सकते हैं ये हमारा इनर वायर है जो कि हमारा लेफ़्ट हाथ के साइड में है और राइट साइड में हमारा आउटर वाला है। तो जब भी हम अगला कॉइल डालेंगे तो इसी प्रकार से होना चाहिए। जो हमारा आउटर वाला जो वायर निकलेगा वो हमेशा राइट के साइड होना चाहिए और लेफ़्ट साइड हमेशा इनर होना चाहिए। तो ये बातों का खास ध्यान रखना होता है। तो देख सकते हैं इस प्रकार से हमारा ये कॉइल डलेगा, ये आउटर वाला जाएगा सीधा इनर की तरफ और ये जो निकला है ये हमारा आउटर वायर है, ये आना चाहिए राइट हाथ के साइड आना चाहिए। अगर इसको हम इस प्रकार से अगर उल्टा कर देंगे तो ये हमारा कॉइल ख़राब हो सकता है, ये इसमें मैग्नेटिक नहीं बनेगा जिससे हमारा मोटर घूमेगा नहीं, जल जाएगा। तो इसी बात का खास ध्यान रखना पड़ता है। ये हमारा इनर तार है और ये यहाँ से हमारा कॉइल निकला है जो कि 10 वाले कॉइल के साथ ज्वाइंट हुआ है। तो मैं बताता हूँ कि जब मैं इस वाला कॉइल को, ये हमारा 10वां नंबर का कॉइल है, तो हम जब 10 वाले कॉइल को डालेंगे तो इस इस साइड हमारा जो आउटर वायर निकला है ना, उसी साइड हमारा ये 10वां कॉइल को जब डालेंगे यहाँ पर और यहाँ पर बैठेगा तो इसी साइड हमारा आउटर वायर निकलना चाहिए, ना कि इस तरफ। अगर इस तरफ अगर निकला है हमारा आउटर वायर तो वो वाइंडिंग गलत है फ्रेंड्स। तो देखिए मैं किस प्रकार से इसको इंस्टॉल करके आप लोगों को दिखाता हूँ। इसी साइड ही मेरा आउटर वायर निकलेगा। तो ये देखिए फ्रेंड, मैं आप लोगों को बताया था कि ना हमारा जो आउटर साइड है वो आउटर ही साइड निकलना चाहिए और इनर के साइड निकलना चाहिए। तो ये देख सकते हैं हम जब 10 वाला कॉइल को बैठाए हैं इसमें तो हमारा आउटर राइट साइड में निकला है और इनर लेफ्ट साइड बन गया है। तो इसी प्रकार से आप लोगों को भी वाइंडिंग करना है। ये देख सकते हैं अच्छे से बढ़िया से शेप दे देंगे इसको तो ये अच्छा गोल बन जाएगा। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार से हमें वाइंडिंग करना होता है। इनर के साइड इनर वायर आना चाहिए और आउटर के साइड आउटर ही निकलना चाहिए। तो देखिए इस प्रकार से अब मैं सारे कॉइल को जल्दी जल्दी से इंस्टॉल कर देता हूँ, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, वीडियो लंबा होता जा रहा है। तो ये हमारा नेक्स्ट पार्ट है फ्रेंड्स जो हमारा वॉशर मशीन का। अगर पहले वाले पार्ट को नहीं देखे हैं तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर उसका लिंक दे दूंगा या फिर आई बटन पर दे दूंगा, वहां जाकर आप इसको खोलना कैसे है, इसका कनेक्शन किस प्रकार से होता है, ये जाकर आप वीडियो देख सकते हैं। तो मैं जल्दी से इसको इंस्टॉल करके गाइस, हम कॉइल के एक सेट को बैठा चुके हैं जो कि हमारा 8, 10, 12 और का कॉइल था, इसको हम बैठाए हुए हैं।
तो देखिए
ये देख सकते हैं रनिंग का हमारा एक सेट बैठ चुका है और इसके जस्ट ऊपर एक सेट और हम बना चुके हैं जो कि ये फर्मा से बनाए हुए हैं। इसको हम तो गाइस देख सकते हैं हम रनिंग के कॉइल को अच्छे से बैठा चुके हैं और स्टार्टिंग के कॉइल को भी एक बैठा चुके हैं जिसका पिच संख्या है 10 और 12। तो ये देख सकते हैं ये हमारा स्टार्टिंग वाला है और ये रनिंग का है। तो ये एक कॉइल और मुझे बैठाना है, उसके बाद ये कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद इसका कंप्लीट हम इसे बांध कर कनेक्शन करके आप लोगों को दिखाएंगे। तो फ्रेंड मेरे चैनल के साथ बने रहिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो देखिए मैं इसको जल्दी से कंप्लीट कर देता हूँ। इस पर हम स्टार्टिंग पर हम 27 नंबर के वायर का यूज कर रहे हैं फ्रेंड्स। तो ये हमारा 10 और 12 का पिच है, ये खाली पिच पर हम इसको लगाएंगे। तो मैं जल्दी से कंप्लीट करके आप लोगों को दिखाता हूँ सारा कनेक्शन। तो देख सकते हैं गाइस हम इस मोटर का फाइनली वाइंडिंग कर चुके हैं। ये हमारा स्टार्टिंग कॉइल है और ये रनिंग कॉइल, और इस प्रकार से आप देख सकते हैं लूप निकाले हैं, बहुत शानदार तरीके से हम इसका वाइंडिंग किए हैं और ये पीछे के साइड को पूरा बांध चुके हैं फ्रेंड्स। तो इस प्रकार से सफाई से वाइंडिंग किया जाता है। तो ये देख सकते हैं हमारे पास ये 4 लूप निकल कर आया हुआ है, जो कि 2 लूप हमारा स्टार्टिंग कॉइल का है और 2 लूप हमारा रनिंग कॉइल का। तो इस प्रकार से लूप को निकालना होता है। अब मैं इसका कनेक्शन करके आप बताता हूँ। अब पूरा इसमें वायर निकाल कर कंप्लीट बांध कर आप लोगों को दिखाऊंगा फ्रेंड्स। और हम अपने मोटर पर किस प्रकार से इसको लगाएंगे।
ये जानकारी दूंगा। तो बने रहिए हमारे वीडियो के साथ और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स। और एक चीज़ का ख़ास ध्यान रखना होता है फ्रेंड्स, हमें बीच पर इस प्रकार से सेपरेटर पेपर, जो कि हमारा हरा सीट या फिर सफ़ेद वाला पेपर को रखना ज़रूरी होता है, क्योंकि रनिंग और स्टार्टिंग को अगर 60 हो गया तो हम गड़बड़ हो जाएगा। इसी कारण से बीच पर इस प्रकार से सेपरेटर पेपर को रखना पड़ता है। तो मैं इसको अब कनेक्शन करके आप लोगों को दिखाता हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड, हम मोटर को पूरा रिवाइंड कर चुके हैं, इसे बांध चुके हैं। इस प्रकार से हमारा मोटर दिख रहा है। तो ये देख सकते हैं इसका ये कनेक्टर वायर है। तो देखिए यहाँ पर हम पीला को रनिंग का वायर बनाए हैं और काला को स्टार्टिंग का वायर। तो इस प्रकार से हम पूरा मोटर को बांध चुके हैं। ये पीछे का ये नज़ारा देख सकते हैं, कुछ इस प्रकार से है। तो हमें कुछ बातों का ख्याल रखना पड़ता है फ्रेंड्स। तो हम इसको अब कंप्लीट कर लिए हैं। तो हम इसके अंदर को लकड़ी की मदद से जो इस प्रकार से जो पेपर उठा है उसको हम इस प्रकार से दबा देंगे सारे को। उसके बाद वार्निश डालकर हम इसको सुखा देंगे। फिर आपको मोटर में इसे लगाकर फिर आप लोगों को चलाकर दिखाते हैं कि हमारा मोटर किस प्रकार से परफॉर्मेंस दे रहा है, स्पीड अच्छा आ रहा है कि नहीं। तो बने रहिए मेरे वीडियो के साथ।
तो देखिए गाइस,
हम इस मोटर में स्टेटर को लगा चुके हैं, इस प्रकार से अंदर ये लग जाता है। मैं आप लोगों को दिखाया था, हम इसके स्टेटर को वाइंडिंग करने के लिए बाहर निकाले थे और अभी पूरा अंदर पर डाल दिए हैं। तो इस प्रकार से हो गया ये हमारा। अब हम इसके इस बॉडी को, इस आर्मेचर को यहाँ फिट करेंगे, सामने का पोर्शन को। उसके बाद हम चलाकर देखेंगे। तो देखिए फ्रेंड, हम इस वाशर मशीन को इस प्रकार से हम पूरा ये पैक कर चुके हैं, इसके सारे स्क्रू को टाइट कर चुके हैं। और हमारा ये देख सकते हैं, हम हमारे मोटर से 4 वायर निकला है, जिसमें से हम 2 वायर को हम कॉमन बनाए हुए हैं। और ये हमारा रनिंग और ये स्टार्टिंग। और ये फ्रेंड्स देख सकते हैं जो कि हमारा इस प्रेशर मीटर के लिए गया हुआ है वायर। तो इसको सीरीज पर कनेक्शन करना होता है। तो मैं अभी आप लोगों को बताऊंगा कि इसको किस प्रकार से जोड़ना होता है। तो देखिए, मैं इस कैबिनेट को जो आप मेरे हाथों में देख सकते हैं, इस कैबिनेट को हम यहाँ इस प्रकार से फिट कर देंगे। उसके बाद हमारा ये देख सकते हैं स्विच है, जो कि हमारा डबल स्विच है ये, और ये पॉइंट एक टच होता है और वो पॉइंट अलग टच होगा। तो इस प्रकार से है हमारा ये। तो देख सकते हैं, मैं इसको अब कंप्लीट करके आप लोगों को दिखाऊंगा फ्रेंड, चला कर दिखाऊंगा। ये देख सकते हैं हमारा ये फैन इस प्रकार से चल रहा है। ये यहाँ पंप के वजह से थोड़ा ये पंप करता है दोस्तों। तो ये देख सकते हैं कितना स्मूथ है ये। तो इस प्रकार से ये चलेगा। तो बने रहिए हमारे वीडियो के साथ, और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिए फ्रेंड, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम आपके लिए इसी प्रकार से नए नए टॉपिक लेकर आते रहते हैं। तो देखिए, मैं इसको कंप्लीट करके दिखाता हूँ।
तो देखिए दोस्तों, मैं इसका कनेक्शन बताता हूँ कि इस पर हमें ये बहुत सारा वायर दिख रहा है, उसको किस प्रकार से लगाना होता है। तो ये देख सकते हैं जो हमारा 3 वायर आया हुआ है जो कि मेन लीड से है, ये इस प्रकार से मेन लीड का है। तो ये हमारा ये पीला वाला इसका ये बॉडी अर्थिंग वाला है, ये अर्थिंग और ये न्यूट्रल और ये फेज। तो इस प्रकार से ये न्यूट्रल और फेज और ये एक अर्थिंग है जो कि हमारे बॉडी के साथ कनेक्ट हुआ है। और ये 2 वायर अब इस बटन पर लगेगा जो कि आप देख सकते हैं 4 पिन का बटन है, उस पर ये 2 पिन पर ये लगेगा हमारा एसी वाला पॉइंट। और ये देख सकते हैं जो मीटर से आया हुआ है ये वाला वायर, इसे आप एक प्रकार से ऑटो कट मान सकते हैं। इसको जब भी हमारे इस प्रकार के मोटर पर अगर प्रेशर ज़्यादा बढ़ेगा, ये मीटर के हिसाब से अगर ये रेड क्रॉस करेगा इसका कांटा, अगर ये 20 से ज़्यादा होगा तो ये मोटर ऑटोमेटिक बंद होगा। इसी कारण से ये ऑटो कट की लगाया गया है, ये ऑटो कट वाला वायर है। तो इसको हम सीरीज कनेक्शन करेंगे। तो इसका कनेक्शन करना कैसे है तो मैं बताता हूँ। तो ये देख सकते हैं इसका ये वाला वायर जो हमारे रनिंग मोटर के रनिंग पॉइंट होता है, जो कंडेंसर से लगता है, एक स्टार्टिंग और एक रनिंग। तो मैं कंडेंसर को सबसे पहले कनेक्ट करता हूँ। ये हमेशा सीरीज कनेक्शन में लगेगा। तो मैं अभी कंप्लीट इसको वायरिंग करके दिखाता हूँ। तो ये है हमारा कैपेसिटर जो कि 20 MFD का है। ये देख सकते हैं 20 MFD का कैपेसिटर है और इसमें ये 2 वायर है जो इस मोटर के रनिंग और स्टार्टिंग पर जाकर जुड़ेगा। और एक होगा ये हमारा कॉमन जो कि हमारे बटन के साथ जाकर सीधा कनेक्ट होगा, और रनिंग वाला वायर सीधा इससे जाएगा, ऑटो कट से होकर जाएगा रनिंग वाला वायर। तो मैं अभी कनेक्ट करके दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड हम किस प्रकार से इसको कनेक्ट कर रहे हैं। ये देख सकते हैं ये हमारा रनिंग वाला तार है और ये स्टार्टिंग का तार है और दोनों इस कैपेसिटर से जुड़ा है, रनिंग और स्टार्टिंग। और ये हमारा कॉमन वाला वायर है। तो देख सकते हैं ये वाले रनिंग के साथ हम ये ऑटो कट वाला जो हमारा लगा हुआ है उसके साथ एक वायर को जुड़े हुए हैं जो कि सीरीज में कनेक्शन है। इसे आप TOP का कनेक्शन करते हैं उस प्रकार से भी समझ सकते हैं। ये एक प्रकार का TOP का काम करता है। अगर ज़्यादा प्रेशर बढ़ेगा मोटर पर तो ये ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। इसी तरह से यह काम करता है। तो देख सकते हैं रनिंग के साथ ये TOP वाला एक वायर यहाँ पर जुड़ा है और ये नीला वाला वायर और ये कॉमन वायर सीधा हमारे AC lead के साथ इस वाले बटन के साथ ये दोनों पॉइंट पर जाकर जुड़ जाएगा। तो इस प्रकार से हमारा ये कनेक्शन पूरा हो जाएगा फ्रेंड्स। ये देख सकते हैं मैं इसको बटन पर लगा दूंगा, जो कि ये वाला बटन है, वहीं ये दोनों तार लग जाएगा। उसके बाद हमारे कंप्लीट हो जाएगा। फिर मैं इसको ऑन करके आप लोगों को दिखाऊंगा कि ये किस प्रकार से हमारा वर्क करता है। तो देख सकते हैं गाइस, हमारा ये मोटर हम पूरा इसको लगा चुके हैं, ये हमारा कंप्लीट है। अब हम इसको पावर देकर देखेंगे कि यह किस प्रकार से परफॉर्मेंस दे रहा है। तो देखिए मैं इसके एसी कोड को लगाता हूँ। तो देखिए मैं इसको पावर पर लगाता हूँ, उसके बाद ये किस प्रकार से चलता है वो दिखाएंगे फिर। तो ये देख सकते हैं मैं पावर को ऑन कर चुका हूँ और इस पावर बटन को ऑन करते हुए हमारे ये कुछ मोटर इस प्रकार से चलेगा।
तो देखा गाइस, हमने किस प्रकार से इस मोटर को फुल रिवाइंड किया और इस प्रकार से हम इसका पूरा रिपेयरिंग किए। तो दोस्तों हमारे इस चैनल पर इसी प्रकार से नए नए टॉपिक पर वीडियो डालते रहेंगे, तो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिए फ्रेंड। जय हिंद दोस्तों।